तो आज हम बात करने वाले ट्राइम के उपपर लास्ट में व्लॉग में देख लिया होगा कि आज मेरे पास एक ट्राइम तो ट्राइम के बारे में बाताने वाले हैं अब लोग बता चुके जैसी लॉण्च हुए थी बट फिर भी मैं एक बार बताना चाहरा हूं कोशिश पूरी रहेगी कि अच्छे अच्छी तरह आपको बताने ही कोशिश करो आपको देखी चुका है यह साफ दिख रही है फोन मतलब फोन करना वीडियो आपको साफ दिख रही होगी बट देखा जाए तो सामने से बाद करते पहले कलर की तो यह क्यां ब्लू तो आपको पता चल गया होगा और सामने से भी यह बहुत पसंद आया है चुरू से बहुत पसंद आई थी जब यह लांच होई ती चुकि मेरा मन कर रहा था लेने शोरूम मैंने पूछा था तो एक शोरूम प्राइस जो है वो 2,34,000 का है मादा 2,34,000 का है उनको यह जो बाइक पड़ी थी वो अरांड इनको पड़ी थी 2,70,200 C इतने की पड़ी थी इनको यह सी कोई एक्सेसरी इन्हों ने लगाई नहीं है लगी लगाई सब आई थी इनके पास तो बाकी आगे बात करें तो इंजन की बात करें तो 398.00 का इंजन है इसके अधर लिक्विट कूल है वाँ लिक्विट कूल इंजन वाँ देख रहो तुम आगे से यह से लिक्विट कूल इंजन है और फोर्ड वेल्ट सिंगर सिलेंडर कंप्रेशन रिश्यो उसका काफी अच्छा है मतलब अलमस्-अलमस्-के बराबर है वह 12.9 के जो है वह 12.9 है इस्टु वन और यह जो है कि लोग भी बात करते हैं और पीएस में बात करते हैं तो बात हम पीएस में कर रहे हैं तो 40 पीएस है इसको बीएच्प में कंवर्ट करेंगे तो 39.5 बीएच्पी बढ़ेगी इसकी तो काफी अच्छी है जो की 8000 आर्पियम पे मतलब 8000 आर्पियम पे सोचे रहा आप और मैक्सम टॉर्क है 37.5 mm का और यह मिलती है आपको 6500 भाई मैं के टिम ओनर हूं मैं बता रहा हूं वह भी 7000 आर्पियम पे मिल बात करें सिस्टम की तो इसके फ्यूल इंजक्टर आपको मिल जाता है बाकी इलेक्ट्रोनिक टोटल कंट्रोल है बॉश का क्लच जो है वो क्लच वेट है आपको बाकी सीज़े तो पता ही होगा स्लिपर क्लच वो सब साइज चीजे है गेर बॉक्सिक स्पीड है इसके क्योंकि लास्टाम में जब में राइट पर आया था इसी बाइक के साथ आया था तो मैं एक बार दिखा रहे तो आपको तो यह न्यूटल पर है तो इंजन ओफ इंजन बाकी यह आपको मैन्यू मिल जाता है ट्रेक्शन कंट्रोल करने का बाकी साइच चीजे जो आप ट्रि तो है भाई ट्राम क्यूलिटी के लिए माना जाता है प्रीमें क्यूलिटी में बाइक आती है और देखने में भी कलर बहुत अच्छा है विजुवल कलर है बाकी इधर है इगनिशन है अरे भाईया यह तो कांड कर दिये बाकी यह आपके चारो के चारो इंडिकेटर्स ओन होने के लिए ठीक है जिससे आप कहीं भी फस हो तो आप इसको लगा आ सको तो आगे बात करते हैं एनलोग की तो एनलोग डिस्प्लेई मिल जाता है आपको तो एनलोग स्पीडो मीटर है जिसमें मल्टिफंक्शन जो है LCD स्क्रीन है ठीक ह लिए है ट्रैक्शन कंड्रोल यहां पर आप आप अन आफ कर सकते हैं ठीक है बाकी चलने भी कर सकते हैं यह तो मेरे को पता नहीं अभी चला के देखेंगे तो तब पता चलेगा जो राइडर व्यू आएगा उसके लिए आप वेट कर सकते हो तो प्लीज वेट करना उसके बाकी ABS है ABS सुचेबल नहीं है ABS आपको मिलेगा मिलेगा सुचेबल नहीं है जैसे आपको KTM के अंदर मिलता है उसमें सुपर मोटो मोड में आपका यह जो ABS होता है वो आफ हो जाता है आड़ों ठींग सो कि इसमें होगा बट और चीजे जो है बाकी फर्स लुक या मतलब मेरको अच्छी लगी है इसके बाकी जो कलर रहे वो तो मेरे को पता नहीं लेकिन यह जो है बहुत बड़े लगा बाकी स्पेंशन की बात तो सस्पेंशन है 43 mm का जो की सेम ktm वाला मिलता है ठीक है मैं ktm से थोड़ा कर रहा हूं क्योंकि मेरी जो बाइक है वो ktm ही रही है सबसे पहली बाइक जो है स्पोर्ट्स बाइक में अगर जाना हो तो उसमें मेरे को वही बाकी है आपको गोल्डन कलर में मिल जाता है तो मतलब यह प्रीमीम क्वालिटी कर लगता है मैं को ब्लाक के वजा इसमें अच्छा लगता है दो कि अनल फ्रन सफेंशन 40 mm का वील ट्रावल है वील ट्रावल मीन्स कि आपका जो सबेंशन जो है ये वाला ठीक है यह इए इससा जो है विजन आपका के साथ मैं जूल लेकर हूँगा तो अभी जो है 43 mm है suspension front and rear suspension जो है 130 mm का wheel travel 130 mm wheel travel में इसलिए गह रहा हूँ क्योंकि बात आजाती है कभी कबार की जैसे आप off-roading करने वाले हो तो wheel travel जो जितना bump होता है उपर से नीचे जैसे जाता है तो वह चीज़े आपको पैदा चल सकती है preload बिल्कुल इसके अंदर reservoir आप देख रहे हो एक यह मुझे पता नहीं किसी ने बताया होगा कि नहीं लेकिन यह जो reservoir आप देख रहे हो यह मोटा मोटा सा ठीक है यह reservoir है और इसके अंदर preload आप कर सकते हूँ यह आई डोंट नो आपको किसी ने बताया होगा एक बार मैं चेक करके आपको कंफिर्म करके बता दूँगा बाकी बात करें आप टायर सेक्शन की 17 इंच के लॉई मिल जाते हैं आपको 110 आगे मिलता है 150 पीछे मिलता है आपको डिस्क मिल जाती 300 mm की और दोनों में डियूल जो लेंथ है ठीक है विर्ज जो है इसका चौड़ा पन जो है चौड़ा पन ने भाई बाड़ी बिल्डर लग रहा है किया चौड़ा पन जो है जो है आपका 804 mm और इसकी जो हाइट है नीचे से उप्पा तक वह है 1000 थोड़ी से हिंदी थोड़ी सी वीक है वैसे मैं हिंद में बोल रहा हूं लेकिन हिंदी थोड़ा गिंदी में भीक है तो 1084 mm की हाइट है इसकी जो टैंक कैपेसिटी है वो है 13 लीटर का तो इसको ट्रैक्शन कंट्रोल में आपको बढ़ाता हूं कि आफ कैसे करना है ऑफ और दोनों है अभी तो यह ओन हो रख है लेकिन आपको य जाने के बाद क्या होगा इसको एक तम से छोड़ोगे तो यह ओफ हो जाएगा देखा ट्रैक्शन कंट्रोल ओफ तो यह चीजे बाकी जो राइड पे होगा वह तो में बता नहीं कि ऑफ होगा कि नहीं होगा बाकी इसको ऑन और आफ आप ऐसे खड़े-खड़े कर सकते तो आप लोगा सकते हो वन प्लस के फोन में दिक्कत होती है हमेशा से पुक्तारी हम सारी कर दूंके आपको जाभotherap मिल चुका होगा आपको देखरा यह देख रहों यह देखर, यह देखरattu बाई साब क्या कमेंट आते इसके उपर बाई इसका भी जल्दी review करेंगे दुबारा से क्योंकि ownership review बहुत जूरी है बाईक चलाते लाते आपको पता चलता है कि बाईक का reaction कैसे है और बाईक कैसे behave कर जी है कि behave से ही पता चलता है तभी चेंज करनी पड़ती है तो बागी चीज़े आने टाइप सी कभी मैंने आपको बता दिया है तो यह व्लॉक पूरा देखना अगर पूरा नहीं देखो तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा यह थी छोटी सी information रहेगी थी लास्ट में मैंने डाली है लेकिन आप पूरी वीडियो दूर देखना बाकी एक बार इसका आपको exhaust note जो है वो सुना रेते है अब पते नहीं exhaust note कैसा आएगा लेकिन जुग सुनाते है आपको क्रिस्पी साओ तो यह नॉर्मल है जाते कि आप सुन सकते हूं मेरे मदद करना आएंगे भाई आना जाए थोड़े से रेव देना आपको पता चाल जाएगा तो यह था exhaust note मिलते रहेंगे आपसे चोड़ी चोड़ी ब्लॉग में ऐसे योनर्शिप रिव्यू भी करेंगे अभी थोड़े टाम में आपको पता चलता रहेगा कि वाइक को कैसे चलाना है कैसे रखना है जैसे कि मैं रखता हूं हमेशा साफ करके अभी गंदी हो रखी है बारिश की वरसे तो मिलते हैं आपसे नेक्स व्लॉग में तिल देन बाई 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 एंड टेक केर